हलो बच्चो मैं वीरिन रियादव आप सभी का TMIS Homepage Education में फिर से स्वागत करता हूँ तो बच्चो आजम आपकी हिंदी की किताब पंखुडिया का पार्ट छे मनस्ची ही महान का भाग दो समझेंगे तो बच्चो भाग दो शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा उन्रावतन कर लेते हैं कि भाग एक में हमने क्या सुना था क्या समझा था तो बच्चो भाग एक में हमने देखा कि क्या होता है एक अच्छासा मन्च जमा होता है गया हो तो मैं क्या करूँ सभासद में और भी लोग बैठे हैं उनसे इस बारे में प्रश्णोत तरीक के रूप में पूछ सकता हूँ तो अकपर कहते हैं हाँ हाँ क्यों नहीं बहुत अच्छा इससे क्या हो जाएगा मेरे दो-दो लाब हो जाएगे मतलब मैं आम के आम और गुठलियों के दाम मतलब क्या मुझे उत्तर भी मिल जाएगा और क्या होगा सभासदों में जो लोग हैं उनका मनोरंजन भी हो जाएगा तो इस तरीके से क्या होता है दोनों में बातचीत करते करते दोनों सभासद में आके आपस में बात आ करने लगते हैं और भीरवल कह आपस में बात करने लगते हैं और यह बीरवल तो हमेशा क्या करता है हमेशा अपनी चित भी मेरी और पट भी मेरी मतलो हमेशा क्या करता है अपनी ही मन मानी करता है और किसी की नहीं सुनता है और जो अकवर हैं वो भी हमेशा बीरवल बीरवल ही करते रहते हैं जैसे हम तो चौथा इस तरीके से कई तरह के प्रश्ण पूछे जाते हैं और बीरवल उनको मुस्कुराते हुए सभी के उत्तर बताते जाते हैं अब क्या होते हैं जो चारों के चारों लोग हैं पहला दूसरा तीसरा जो उसमें सभासदने बैठे हुए हैं उनसे दो से दो दोवार प्रश्ण पूछ लेते हैं और बीरवल उनका तुरंत उत्तर हस्ते हस्ते बता देते हैं अब क्या होता है बीरवल केते हैं मैं ठीक है मैंने तुम्हारे सभी प्रस्णों के उतर बता दिये हैं अब तुम तैयार हो जाओ अब मैं भी तुमसे कुछ पूछना चाता हूँ इस तरीके से बीरवल उन सवासदों को कहते हैं और उनसे पूछने लगते हैं तो चलिए बच्चों क्या पूछते हम जानते हैं तो बीरवल कहते हैं अगर ना होते हम धरती पर चांद की चांदनी का क्या काम था काम अगर नहों हम धरती पर बोलो सुरज की क्यूनों का क्या काम निर्मल नदियों की जलधारा विर्थ बहेगी शुबह शाम अगर नहोते हम धरती पर उचे परवतों की है क्या पहचान अभी क्या है जैसे ही बीरवल उन सब को पूछते हैं तो सबी सबासत चुप हो जाते हैं अब बीवार पूछ रहे हैं बोने बताओ यदि हम धरती पर ना होते तो इस चांद और चांदनी का क्या काम था? कौन इसे पूछ था? चांद है और इसकी इतना सारा प्रकास हो रहा है चांदनी हो रही है हम मनुस्य हैं जो उस निर्मल नदियों के जलधारा का प्रयोग में लेते हैं जैसे कि किसान अपने खेती में लेता है और हम लोग उसे अपने घरों में उप्योग में लेते हैं तो उसी तरीके से बिरूर कहते हैं यदि हम मनुस्य ही ना होते तो निर्मल नदियों की जलधा परवता का क्या काम होता हूँ तो विर्थ में मतलब ऐसे ही सुबह साम बहती रहती है। उसके बात कहते हैं। अगर não होते हम धर्थी पर उचे परवतों की क्या है सान। यदि हम मनुस्य प्रत्वी पर ना होते तो इन परवतों को उचा कौन केता। इनकी इतनी पहँचान है ये इतना हुचा है ये इतना हुचा है तो इसकी पहँचान कौन बनाता अब इसके प्रशनों सुनके सभी चुप हो जाते हैं उसके बाद कहते हैं अगर ना होते हम धर्टी पर उर्जा का क्या है अर्थ यदि हम ही धर्टी पर ना होते तो इस विर्वल तो क्या होता है सभी वहाँ पर सवासत चुप हो जाते हैं और किसी के मुझे कुछ भी अवाज नहीं निकलती है आगे क्या होता है चलिए देखते हैं जब सभी क्या होता है सवासत चुप हो जाते हैं तो विर्वल फिसेद प्रशन पूझते हैं अगर ना हो हम धर् और खुसहाली लाता कौन? ये मंदिर मस्जिद में कारीगरी दिखलाता कौन? ये कपड़े ये भोजन स्वादिष्ट ये पेपदार्थ बनाता कौन? अब क्या हो रहा है? बिलबल उन सभी से प्रश्ण पूछ रहे हैं यदि हम ही धरती पना होते तो इस धरती पर खुसहाली मतलब खुस कौन रहता? इतनी खुसहाली कौन लेके आता? ये मंदिर और मस्जिद में इतनी अच्छी कारीगरी की गई है इतने अच्छे से सुन्दरता से जो बनाए गए हैं वो कौन दिखा पाता? और ये सुन्दर सुन्दर कपड़े, ये स्वादिष्ट भोजन और तर आज भी नहीं निकल रही है उसके राद फिर वो पूछने रखते हैं अगर ना होते हम स्ष्टी को चलाता कौन? ये हम ही इस स्ष्टी में ना होते इस दुनिया में इस जगत में संसार में ना होते तो इस स्ष्टी को कौन चलाता? अगर ना होते हम तुम जीवन का सुन्द अरे बताता कौन यदि हम तुम इस दुनिया में ना होते तो जीवन का जो सुंदर है सुंदरता है वो कौन बता पाता कि तुम इतने सुंदर हो हम इतने सुंदर है वो इतना सुंदर है हरयाली इतनी सुंदरता होती है यदि हम ही ना होते तो ये सुंदर जो सुंदरता है कौ कौन बता पाता उसके बात क्याते हैं अगर ना होते हम तुम इस भुमी का वंदन गाता कौन गोदे यदि इस प्रती पर हम और तुम ना होते तो इस भुमी का इस धर्थी का वंदन कौन गाता इससे प्रातना कौन करता तो इस तरीके से जब बीरबल पूछने लगते हैं तो तो सभी सवासत चुप हो जाते हैं और कोई भी उसके प्रस्ण का उत्तर नहीं दे पाता है और यह देखते हुए क्या होता है अकवार बहुत ही खुश हो जाते हैं फिर से और बहुत ही प्रसंदों के कहते हैं सावास वीरवल सावास लगते हैं बहुत अच्छे वीरवल पूरी कर दी सचमुच मनुष्य ही महान है अकवर कहते हैं हाँ सची कहते हो तुम वास्तम में मनुष्य ही महान है यदि मनुष्य ही ना हो तो इस धर्थी पर सूरज, चांद, चांदनी, प्रकास और जो क्या है बादल, पानी, नदिया, कपड़े, भोजन का कुछ भी काम नह है यदि मनुस्य ही ना हो तो कोई भी किसी का गुर्गान कैसे करेगा इस ट्रस्टी में सभी चीजें क्या हैं व्यर्थ हैं कुछ काम की नहीं है इसलिए मनुस्य ना हो तो इस ट्रस्टी का कोई अर्थ नहीं है तो बच्चो इस तरीके से बीरवल सभी प्रशनों के उत्तर द इस दुनिया में जो सबसे महान है वो हम मनुसी हैं, हम इंसान ही हैं, जो क्या जो चाहें वो कर सकते हैं, बाकी पेड, पौधे, जीव, जन्तु भी वो नहीं कर सकते जो हम इंसान कर सकते हैं, इसलिए सच में कहा गया है कि मनुसी ही सबसे महान होता है, तो बच्चो मैं आसा क करता हूं आपको इस पार्ट में सभी चीजे अच्छे से समझ में आ गई होंगी यदि किसी को कुछ समझ में ना आया हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में फूच सकते हैं धन्यवाद